नमस्कार दोस्तों, आज हम हिंदी व्याकरण का एक टॉपिक विलोम शब्द अर्थात विपरार्थी शब्द या फिर एंटोनिम्स की हम बात करते हैं। तो अगर मैं एक वाक्य पढ़ती हूँ, उसमें जो भी आ, काले मोटे अक्षरों में जो मैंने लिखा है उस पर आप सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि 15 अगस्त 1947 को भारत की लंबी पराधीनता का अंत हुआ और स्वाधीनता के युग का प्रारंभ। गांधी जी की अहिंसा के सामने विदेशियों की क्रूरता और हिंसा को झुकना पड़ा। न्याय की जीत हुई और अन्याय की हार। ठीक है, अगर मैंने ऐसा एक वाक्य लिखा है तो ये जो पराधीनता है वो स्वाधीनता का विपरीत अर्थ है, अर्थात विलोम है। अहिंसा हिंसा का विलोम शब्द है, अर्थात ये क्या है, एक दूसरे के उल्टे अर्थ को प्रकट कर रहे हैं, इसलिए इस तरह के शब्दों को विलोम शब्द कहा जाता है। तो उदाहरण जो हमने सबसे पहले देखा पराधीनता, इसका विलोम होगा स्वाधीनता, अहिंसा का विलोम होगा हिंसा, अंत का होगा प्रारंभ, न्याय का होगा अन्याय, जीत का होगा हार। तो ऐसे शब्दों को विपरीतार्थक शब्द भी कहा जाता है और विलोम शब्द भी कहा जाता है। तो हम इसकी सबसे पहले अगर डेफिनेशन देखें तो जो शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थ प्रकट करते हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं, अर्थात उल्टा अर्थ देने वाले शब्द। जैसे अमृत, विष, एक, अनेक, सफल, असफल, दिन और रात। ठीक है, तो तत्सम शब्दों के विलोम को हम तत्सम शब्द में ही लिखते हैं और तद्भव शब्दों के विलोम को तद्भव में ही लिखा जाता है तथा विदेशी शब्दों के विलोम भी विदेशी ही होते हैं। अब हम यहाँ पे कुछ उदाहरण देख लेते हैं। तो अगर सबसे पहले हम देखते हैं अंधकार, ठीक है, तो अंधकार जो है ये इसका विलोम होगा प्रकाश, तत्सम शब्द है। यहाँ मैंने कुपुत्र लिखा है तो कुपुत्र का विलोम क्या होगा, सुपुत्र। और अगर कपूत लिखा होता, इसका तद्भव शब्द होता तो सपूत हो जाता। ठीक है, इसी प्रकार अंधकार है तो प्रकाश होगा, अगर तद्भव रूप में आता है अंधेरा तो हमें उजाला लिखना होगा। लाभ, हानि, ये तत्सम शब्द है, इसका अरबी शब्द भी हो सकता है जैसे फायदा और नुकसान। ठीक है, तो ये कुछ उदाहरण हैं। इसके अलावा हम देख लेते हैं जीवित, इसका विलोम शब्द होगा मृत, स्वतंत्र, परतंत्र, उत्तीर्ण यानी पास होना, अनुत्तीर्ण जिसे हम बोलते हैं फेल होना, अमृत, विष, अल्पायु जिस कम आयु, दीर्घायु, अपेक्षा, इसका विलोम होगा उपेक्षा, अन्य अनपेक्षा, और बहुत सारे लोग गलत लिख देते हैं तो याद रखिएगा अपेक्षा का विलोम शब्द होता है उपेक्षा। आकर्षण यानी अट्रैक्शन, इसका हो जाएगा विकर्षण, आदर, अनादर या निरादर भी बोल सकते हैं, आदान प्रदान, इसके बाद आय का विलोम शब्द होगा व्यय, उचित का विलोम शब्द होगा अनुचित, उन्नति, अवनति, उपयोग, अनुपयोग, उग्र, शांत, कीर्ति, अपकीर्ति, गहरा, उथला, जो छिछला जिसे हम बोलते हैं, गुप्त, प्रकट होना या ये इसका विलोम शब्द होगा चल, अचल। इसके बाद स्थूल, यानी बहुत बड़ा के लिए हम स्थूल शब्द का उपयोग करते हैं तो इसका विलोम हो जाएगा सूक्ष्म या लघु। सुगंध का दुर्गंध, सजीव यानी लिविंग का नॉन लिविंग या निर्जीव, विजय, पराजय, बंधन यानी बंधा हुआ, उसका विलोम होगा मुक्ति अथवा मोक्ष, सरल, कुटिल, पवित्र का होगा अपवित्र, नवीन का विलोम शब्द होगा प्राचीन, निरक्षर का होगा साक्षर। ठीक है, तो ये कुछ हमने विलोम शब्द देखे। इसके अलावा कई सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं, जैसे मैं बताती हूँ, पावन का होगा अपावन, पाप का पुण्य, पक्ष का विपक्ष, निंदा का स्तुति, निरर्थक का विलोम शब्द होगा सार्थक, निकट का होगा दूर, निर्मल का मलिन, ठीक है, वरदान का अभिशाप, विरोध का समर्थन, शयन का जागरण, सरस का नीरस। तो कई बार एग्जाम में या तो एमसीक्यू के रूप में आ सकते हैं कि एक आपको शब्द दिया जाएगा, आपको उसका एंटोनिम या विलोम शब्द निकालना होगा, या फिर कोई बार कोई वाक्य आता है और उसमें रिक्त स्थान में आपको उस विलोम शब्द का जो सही विलोम शब्द है उसको भरना होता है। तो इस प्रकार मैं आशा करती हूँ कि आपको विलोम शब्द समझ में आए होंगे। धन्यवाद।